डिप्टी सीएम अजित पवार ने Maharashtra सरकार से की बड़ी मांग, असमंजस में फंसी BJP, shinde गुट चुप। Maharashtra के उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने सोमवार को शिक्षा में मुसलमानों के लिए पाँच प्रतिशत आरक्षण देने का प्रस्ताव रखा, जिससे उनके सहयोगी दलों में नाराजगी बढ़ गई। माना जा रहा है कि इस मुद्दे पर एक ओर जहां shivsena shinde गुट चुप है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए भी असमंजस भरी स्थिति पैदा हो गई है। पार्टी के नेता और राज्य के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने अभी तक इस मांग पर कुछ कहा नहीं है। दिगर है कि भारतीय जनता पार्टी धार्मिक आधार पर कोटा के खिलाफ रही है। ऐसे में पार्टी के लिए जूनियर पवार के लिए यह मांग किसी असमंजस से कम नहीं है। बीते दिनों पवार ने बैठक में कहा था कि अब्दुल सत्तार और एक अन्य मंत्री हसन मुशरीफ की राय थी कि मुस्लिमों को आरक्षण मिले। चूंकि यह तीन दलों की सरकार है, इसलिए मैंने उनसे कहा है कि मैं इस मुद्दे को मुख्यमंत्री एवं उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के सामने रखूंगा और आगे का रास्ता तलाशने की कोशिश करेंगे। वहीं राजनीति जानकारों का मानना है कि अजित पवार गुट इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी shinde गुट के अलावा जूनियर पवार पर भी निर्भर है। ऐसे में पवार अपने वोट बैंक को संभालने के लिए ऐसी मांग रख रहे हैं, क्योंकि वह इस बात से पूरी तरह से परिचित हैं कि मराठा वोट कई पार्टियों में बटेगा। ऐसे में वह मुस्लिमों की ओर अपना रुख कर रहे हैं। चुनाव पर पड़ेगा असर। राष्ट्रवादी congress पार्टी से अलग हुए गुट के प्रमुख अजित पवार और उनका समूह एक जुलाई को मुख्यमंत्री एकनाथ shinde और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की shivsena भारतीय जनता पार्टी सरकार में शामिल हो गया था। हालांकि अभी तक सत्तारूढ़ गठबंधन में अन्य दो सहयोगियों की ओर से कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई है, खासकर जब से फडणवीस धर्म आधारित कोटा नहीं बढ़ाने के बारे में मुखर रहे हैं, जो ओबीसी और मराठा आरक्षण को खा सकते हैं। ncp के सूत्रों का दावा है कि इस मुद्दे का असर अगले लोकसभा और विधानसभा चुनाव पर पड़ सकता है। ncp एपी अजित पवार की नज़र मुस्लिम वोटों पर है, जो राज्य के कई निर्वाचन क्षेत्रों में एक महत्वपूर्ण कारक साबित हो सकते हैं। अजित पवार ने हाल ही में आश्वासन दिया था और दोहराया था कि वह बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेशों के अनुसार निर्णय को लागू करने के लिए जल्द ही सीएम और डिप्टी सीएम के साथ मुस्लिम कोटा मुद्दा उठाएंगे और आर्थिक रूप से पिछड़े मुसलमानों के लिए एक विशेष पैकेज पर भी विचार करेंगे। शिक्षा में मुस्लिम कोटा का विचार 2014 में पूर्व congress ncp सरकार द्वारा दिया गया था और यह पूर्ववर्ती महाविकास अघाड़ी सरकार के वादों में भी शामिल था, जिसमें जून 2022 में गिरने से पहले अजित पवार डिप्टी सीएम थे।